प्यारे बच्चों, इस न्यूमेरिकल को देखते हैं। एग्जांपल नंबर 33 ग्रेविटेशन का। बहुत सारे बच्चे परेशान हैं, ग्रेविटेशन के न्यूमेरिकल नहीं हो पा रहे, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पा रहे। तो जो बच्चे हुए न्यूमेरिकल्स रह गए हैं बीच बीच के, उसको भी कंप्लीट कर देते हैं, क्योंकि प्लेलिस्ट आपके सामने है। तो प्लेलिस्ट के अंदर सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, आप जा कर के देखें। अगर आप इलेवंथ के स्टूडेंट हैं तो इलेवंथ का बहुत बड़ा पोर्शन फिजिक्स का मैंने कंप्लीट किया हुआ है न्यूमेरिकली, आप जा कर के देखें, ए टू जेड सारी वीडियोस को देखें, फायदा मिलेगा। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, सॉल्यूशन लिख देते हैं यहाँ पर। आपसे पूछ रहा है, कह रहा है find the potential energy of the system of the four particles each of mass small m placed at the vertices of a square of side L. L side का स्क्वायर है और आपने उसके वर्टेक्स पर जो है वो मास रख दिए। तो let us suppose कि आपके पास ये स्क्वायर है, तो यहाँ पर भी स्मॉल एम है, यहाँ पर भी स्मॉल एम है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। इस पॉइंट को ए कह दिया, इसको बी कह दिया, इसको सी कह दिया, इसको डी कह दिया। एल साइड है तो आपको पता है स्क्वायर की ईच एंड एवरी साइड क्या होती है, इक्वल होती है, एल एल हो जाएगी। आगे बोल रहा है also obtain the potential at the centre of the square. आपसे पूछा पोटेंशियल बताना है आपको सेंटर ऑफ द स्क्वायर पे, ठीक है, स्क्वायर के सेंटर पर आपको पोटेंशियल बताना है, ये भी आप बड़े आराम से बता दोगे, ठीक है। तो सेंटर पर आपको क्या बताना है, पोटेंशियल, मतलब यहाँ पर एक बार फिर से find the potential energy of the system of the four particles. आपको चारों पार्टिकल्स की potential energy के बारे में डिस्कशन कर लेना है, तो ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ लो। आपको इसके साथ साथ सेंटर पर भी potential energy बतानी है, बता देंगे। अब सबसे पहले आपको potential energy का फॉर्मूला पता होना चाहिए। मास ऑब्जेक्ट के थ्रू potential energy कितनी होती है, तो ये फॉर्मूला होता है माइनस के G M one M two upon R, ठीक है। ये potential energy का फॉर्मूला, दोनों मास को ले लो और नीचे उन दोनों मास के बीच के गैप से डिवाइड कर दो। अब देखिएगा, मुझे इस सिस्टम की potential energy चाहिए तो मुझे ए और बी के बीच में जो potential energy वो लेनी पड़ेगी, बी और सी के बीच में, सी और डी के बीच में और डी और ए के बीच में। लेकिन साथ में मुझे बी और डी के बीच में भी लेनी पड़ेगी और साथ में ए और सी के बीच में भी लेनी पड़ेगी। तो मुझे इतनी सारी डिस्टेंस चाहिएंगी, तो मुझे फिर बी डी निकालना पड़ेगा, वैसे ही ए सी निकालना पड़ेगा। तो आप कहेंगे हेयर यहाँ पर जो है वो ए सी जो है बराबर है किसके है, बी डी के, और ये डायगोनल है ये है डायगोनल, और डायगोनल कैसे निकाले जाते हैं? स्क्वायर रूट बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, तो ये जाएगा L square plus L square, तो जाएगा square root two L square, तो इसको आप कह सकते हो रूट टू एल, ठीक है। तो आपके पास डायगोनल भी आ चुका है, कितना है? रूट टू एल, ठीक है। ध्यान देने वाली बात थी, ये भी एल है, ये भी एल है, तो ये रूट टू एल हो जाएगा। अब आपको चाहिए क्या? Potential energy. तो आप कहेंगे potential, potential energy of the system of charge particles. ओहो हो, चार्ज पार्टिकल इसलिए ध्यान पा रहा है क्योंकि हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ रखी है। Potential energy of the system of the mass objects, तो वो क्या हो जाएगी? माइनस, ठीक है, बाहर ले लेता हूँ क्योंकि माइनस सब में आना है, तो माइनस ए और बी के बीच में, तो आप ये कह सकते हैं potential energy ए और बी के बीच की plus potential energy B C plus potential energy C D plus potential energy D A plus potential energy B D plus potential energy A C. ये है टोटल पोटेंशियल। सबकी वैल्यू रख दो और आंसर पा लो, माइनस ऐसे रहेगा। अब आपको पता है कि इनके बीच ए और बी के बीच potential energy उतनी ही होगी जितनी बी और सी के बीच होगी। क्यों? क्योंकि मास भी सेम है और डिस्टेंस भी सेम है, मास भी सेम है, डिस्टेंस भी सेम है, मास भी सेम है, डिस्टेंस भी सेम है। तो जो सेम सेम है उनको लिख लो, तो ये चार हैं, तो आप इसको कह सकते हो चारों आपस में इक्वल हैं, तो इसको कह सकते हो चार गुणा potential energy of A B, मतलब ए बी की, बी सी की, सी डी की, डी ए की, ये आपस में इक्वल हैं, तो आप किसी के ही बराबर रख दो, तो चार गुना यू ए बी प्लस, अब देखिएगा जो डायगोनल वाली है ये भी आपस में इक्वल है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का गैप उतना ही है जितना यहाँ से यहाँ तक का गैप है, तो आप गैप के हिसाब से potential energy निकाल लो, मास भी सेम है, गैप भी सेम है, तो आप ये कह सकते हैं कि ये दोनों सेम होंगी, तो इसको टू टाइम्स कह सकते हो U B D. Value put करो, आंसर पा लो। Potential energy is equal to minus ऐसे ही फोर ऐसे रहेगा, G M M upon A और B, A B A B, तो ये एल है gap, plus two ये भी जी एम एम, और नीचे का गैप कितना है इनके बीच में, यहाँ से यहाँ तक या फिर यहाँ से यहाँ तक, तो ये रूट टू एल है, तो रूट टू एल कर दोगे। लो भाई ये पार्ट खत्म। तो potential energy कितना हो जाएगा, minus G M M upon L, तो ये two G M square upon L बाहर ले लो, तो ये माइनस के साथ माइनस तो पहले से ही था, यहाँ से two G M square upon L ले लिया, तो जी एम स्क्वायर बाहर गया, एल भी बाहर गया, तो यहाँ से टू रह जाएगा, प्लस चूंकि टू जा चुका है तो ये पूरा यहाँ पर वन अपॉन रूट टू रह जाएगा। सॉल्व करो इसको आगे, सॉल्व करेंगे तो क्या मिलने वाला है, यहाँ कर लेते हैं कलर चेंज करके, तो potential energy is equal to minus G, G ना क्या करके पूरा लिखो माइनस के two G M square upon L, तो two one upon root two की वैल्यू होती है पॉइंट सेवन जीरो सेवन, तो two point seven zero seven हो जाएगा, तो two point seven zero seven हो जाएगा। टू पॉइंट सेवन जीरो सेवन की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो potential energy is equal to minus के सेवन टू द फोर्टीन का फोर कैरी वन, तो ये फोर्टीन रह जाएगा, दो सत्ते चौदह का चार कैरी वन, दो दो चार और एक पाँच, तो five point four, five point four G M square upon L, ये वैल्यू निकल कर आ जाएगी। ठीक है भाई, तो potential energy का फॉर्मूला आ चुका है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि system of mass bodies potential energy आ चुकी है माइनस के five point four one four G M square upon L, क्या यही है, माइनस के फाइव पॉइंट फोर वन, बिल्कुल सही है, G M square upon L. तो एक तो ये पूछा था, दूसरा पूछा कि gravitational potential energy centre of the square बता दो, मतलब यहां पर बता दो। तो यहां पर निकालना थोड़ा ज्यादा आसान है। और कैसे, आप कहेंगे potential energy, potential energy at the centre. तो potential energy centre पर कैसे निकालोगे, आपके पास एक स्क्वायर है और इस स्क्वायर की मदद से सेंटर पर आपको potential energy निकालनी है। आपको ये तो अंडरस्टूड है कि ये भी एल है, ये भी एल है, ये भी एल है, ये भी एल है। आपको पूरे डायगोनल की वैल्यू पता है कि ये रूट टू एल है, तो पूरा डायगोनल जब रूट टू एल है तो आधा कितना हो जाएगा, आधा कितना हो जाएगा, तो इसका आधा, तो रूट टू एल का जब आधा करोगे तो एल अपॉन रूट टू हो जाएगा। तो ये एल अपॉन रूट टू है, ये एल अपॉन रूट टू। क्यों मुझे जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि मुझे पता है मैंने वर्टेक्स पर मास ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है, और potential energy निकालने के लिए, जैसे कि मुझे यहाँ सेंटर पर potential energy चाहिएगी, तो यहाँ पर सेंटर पर potential energy तभी निकाल सकता हूँ जब यहाँ पर मैं कोई एक इमेजनरी मास ऑब्जेक्ट को ले लूँ। क्वेश्चन के अंदर देखो क्या कोई मास ऑब्जेक्ट दे रखा है, क्या कोई मास ऑब्जेक्ट दिया हुआ है। हमसे potential energy ना बोल करके पोटेंशियल कह रहा है, पोटेंशियल पूछ रहा है सेंटर पर, पोटेंशियल एट द सेंटर, क्योंकि potential energy तो दो मास ऑब्जेक्ट के, में, के बीच में निकलती है, लेकिन पोटेंशियल आप जो है किसी एक मास ऑब्जेक्ट से निकाल सकते हैं। अगर ये आपके पास कोई एम मास ऑब्जेक्ट है, ये डिस्टेंस आर है, तो एक पी पॉइंट पर पोटेंशियल हो जाएगा वीपी, जिसकी वैल्यू होगी माइनस के जी एम अपॉन आर, ठीक है। तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर पोटेंशियल पूछ रहा, तो पोटेंशियल के लिए ज़रूरी है कि वो मास ऑब्जेक्ट चाहिए जिसकी वजह से चाहिए, और जहाँ पर चाहिए वो डिस्टेंस भी। तो इससे चाहिए मुझे यहाँ पर तो ये डिस्टेंस मुझे पता है, तो इससे चाहिए यहाँ पर तो ये डिस्टेंस भी मुझे पता है, इससे चाहिए यहाँ पर तो मुझे ये डिस्टेंस भी पता। अलगरज मुझे सारे डिस्टेंस से पता है, मुझे इवन सारे डिस्टेंस से पता है, और सबकी वैल्यू है L upon root two, L upon root two, L upon root two, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक एल अपॉन रूट टू है। इसको आप ए कह रहे हो, इसको आप बी कह रहे हो, इसको आप सी कह रहे हो, इसको आप डी कह रहे हो, तो आप कहोगे हेयर, हेयर जो ए ओ है बराबर है बी ओ के बराबर है सी ओ के बराबर है डी ओ के, और ये बराबर निकल कर आ चुकी है एल अपॉन रूट टू, ठीक है। देन ये बंद हो गया अभी, ये बंद हो गया, चलो अच्छी बात है बंद हो गया, वो पता चल गया मुझे ये बंद हो गया, ये बंद ही हो रहा है, डाउन है, तो इसको मैं अभी चेंज करता हूँ, फिर समझा देता हूँ दोबारा से इसको।
कितनी भी अच्छी बैटरी डालो डाउन तो हो ही जाती है। देखो यहाँ पर हमसे सेंटर पूछा गया था, एक बार क्वेश्चन दोबारा समझ लेते हैं। आपसे पोटेंशियल पूछा गया था, potential energy पूछी गई थी इस सिस्टम के द्वारा। तो potential energy निकालने के लिए आपको दो मास चाहिए और दोनों के बीच का गैप चाहिए। तो आपके पास मास भी है, आपके पास गैप भी है, तो आपने निकाल लिया। आपने कहा कि सर इनके बीच में जो गैप है वो इसके बीच का गैप है, वो बराबर है इसके बीच के गैप के, और वो बराबर है इसके बीच के। तो potential energy भी आपस में इक्वल होंगी ये चारों। तो आपने कह दिया ठीक है, सारी potential energy ये हुई, उसमें दो potential energy ये वाली भी होंगी, तो आपने लिख दिया। फिर आपने कहा सर चार potential energy तो ये वाली हो गई, और दो जो हो गई वो ये वाली हो गई डायगोनल वाली, ठीक है, हमने लिख दी। फिर आपने कहा सर मुझे इन दोनों के बीच का गैप पता है और मुझे वैसे भी गैप पता, तो मैंने ठीक है यार चल पहले चार वाली का सॉल्व कर ले, तो G M M upon L, L gap है प्लस, और इसका हो जाएगा G M M upon root two L, क्योंकि दोनों के बीच का गैप रूट टू एल था। तो ऐसा करने पर आपने इसको शफलिंग किया, सॉल्व किया, वैल्यू आ गई माइनस के five point four one four G M square upon L. फिर दूसरा पार्ट इसका पूछा गया कि सेंटर पर पोटेंशियल बताओ। तो पोटेंशियल बताने के लिए, पोटेंशियल बताने के लिए आपके पास फॉर्मूला होता है जी एम अपॉन आर, मतलब आपको मास ऑब्जेक्ट चाहिए और साथ में डिस्टेंस चाहिए जहां पर आपको पोटेंशियल बताना। तो आपको इसकी वजह से जितने भी वोर्टेक्स पर मास बॉडी रखी हुई है इसकी वजह से सेंटर पर बताना, तो आपके पास ये देखना होगा आपको कि मास कितना m है सबका, जहां पर चाहिए वो गैप कितना, एल अपॉन रूट टू ये है, एल अपॉन रूट टू ये है, एल अपॉन रूट टू ये है, एल अपॉन रूट टू। तो आपने इसकी वजह से साफ साफ कह दिया कि यार इन चारों की वजह से इक्वल होगा, और that is equal to four times minus के G M upon L, L by root two. ये एल बाई रूट टू क्या है, ये है डिस्टेंस, ठीक है। सॉल्व किया, वैल्यू निकल कर आ गई माइनस के four root two G M upon L. तो ईजी क्वेश्चन था, बैटरी डाउन हो गई थी। आगे चलते हैं और अगले न्यूमेरिकल में बात करते हैं। Thank you so much.